सब्सक्राइब कीजी हमारे चैनल को और प्रेस कीजी इस बेल आइकन को ताके आप मिश न करें हमारे लेटेस वीडियोस नमस्कार दोस्तों धार्मी तत्त में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर क्यों हुआ जामन्त और भगवान श्रीकिस्न के बीच महायुद तो आईए जानते हैं पराणिक कताओं के अनुसार एक बार सत्राजीत ने भगवान सूर्य की उपासना की जिससे प्रसन होकर उन्होंने अपनी श्रीकिस्न अपने साथियों के साथ चौसर खेल रहे थे तो सत्राजीत शमंतक मणी मस्तक पर धारण किये उनसे भेंट करने पहुँचे उस मणी को देखकर भगवान श्री किस ने सत्राजीत से कहा कि तुम्हारे पास जो यह आलोकिक मणी है इनका वास्त्रिक अधिकारी तो राजा होता है इसलिए तुम इस मणी को हमारे राजा उग्रिसेन को दे दो यह बात सुनकर सत्राजीत बिना कुछ बोले ही वहां से उठकर चले गए सत्राजीत ने शमंतक मणी को अपने घर के मंदिर में स्थापित कर दिया वह मणी रोजाना आट भार सोना दिती थी जिस अस्थान में वह मणी होती थी वहां के सारे कस्ट स्वयम ही दूर हो जाते थे एक दिन सत्राजीत का भाई प्रसेनी जीत उस मणी को पहन कर घोडे पर सवार हो आखेट के लिए गया वन में प्रसेनी जीत पर एक सिंग ने हमला कर दिया जिसमें वह मारा गया सिंग अपने साथ मणी भी लेकर चला गया उस सिंग को जावंत ने मार कर वह मणी प्राप्त कर ली और अपनी गुफा में चला गया जावंत ने उस मणी को अपने बालक को दे दिया जो उसे खिलोना समझ कर उससे खेलने लगा जब प्रसेन जीत लोड कर नहीं आया तो सत्रा जीत ने समझा कि उसके भाई को भगवान श्री किस्न ने मार कर मणी छीन ली है भगवान किस्न पर चोरी के संधे की बात पूरे द्वारिका पुरी में फैल गई अपने उपर लगे कलंग को दोने के लिए भगवान श्री किस्न नगर के प्रमुख यादवों को साथ लेकर रत पड़ सवार हो शमंतक मणी की खोज में निकले वन में उन्होंने घोडा सहित प्रसेन जीत को मरा हुआ देखा पर मणी का कहीं पता नहीं चला वहीं निकट ही भगवान श्री किस्न ने सिंग के पंजों के चिन देखें। शिंग के पदचिनों के सहारे आगे बढ़ने पर उन्हें मरे हुए सिंग का शरीर मिला। वहां पर रीच के पैरों के पदचिन भी मिले जोकी एक गुफा तक गए थे। जब भगवान श्री किस्न उस भेहंकर गुफा के निकट पहुँचे तब भगवान श्री किस्न ने यादवों से कहा कि तुम लोग यहीं रुको मैं इस गुफा में प्रवेश कर मणी ले जाने वाले का पता लगाता हूँ इतना कहकर वे सभी यादवों को गुफा के मुख पर छोड़ कर उस गुफा की भितर चले गए वहां जाकर उन्होंने देखा कि वह मणी एक रीच के बालक के पास है जो उसे हाथ में लिए खेल रहा था भगवान श्री किस्न ने उस मणी को उठा लिया यह देखकर जामंद अत्यंत क्रोधित होकर भगवान श्री किस्न को मारने के लिए जपटा जामंद और भगवान श्री किस्न में भहंकर युद्ध होने लगा भगवान श्री किस्न और जामंद दोनों ही प्राकर्मी थे युद्ध करते हुए गुफा में 28 दिन बीद गए भगवान श्री किस्न की मार से महाबली जामंद की नस तूट गई वो अतिव्याकुल हो उठा और अपने स्वामी श्री रामचंद्र का स्मरण करने लगा जामवन्त के द्वारा भगवान श्री राम के स्मरण कटते ही भगवान श्री किस्न ने स्री रामचंद के रूप में उसे दर्शन दिये जामवन्त उनके चरोणों में गिर गया और बोला हे भगवन अब मैंने जाना कि आपने यदुवंश में अफ्तार लिया है भगवान श्री किस्न ने कहा हे जामवन्त तुमने मेरे राम अफ्तार के समय रामण के वद हो जाने के पश्चात मुझसे युद्ध करने की इच्छा व्यक्द की थी और मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुमारी इच्छा अपने अगले अफ्तार में अवश्य पूरी करूंगा अपना वचन सत्य सिद्ध करने के लिए ही मैंने तुमसे यह युद्ध किया है जामवंत ने भगवान श्रीकिस्न को अनेक परकार से स्तुती की और अपनी करन्या जामवंती का विवा उनसे कर दिया भगवान श्रीकिस्न जामवंती को साथ लेकर द्वारिकापूरी पहुँचे उनके वापस आने से पूरी द्वारिकापूरी में प्रसंता की लहर दोड़ गई भगवान श्रीकिस्न ने सत्राजीत को बुलवा कर उसकी मणी उसे वापस कर दी सत्राजीत अपने द्वारा भगवान श्री किस्न पर लगाए गए जूटे कलंक के कारण अतिलजित हुआ और पश्राताप करने लगा प्राशित के रूप में सत्राजीत ने अपनी कन्या सत्यभामा का विवा भगवान श्री किस्न के साथ कर दिया और वह मणी भी उन्हें दहेज में दे दी किन्तु भगवान श्री किस ने उस मणी को स्विकार न करके पुनहा सत्राजीत को वापस कर दिया तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें शेर करें और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें हम आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आते रहेंगे नमस्कार